नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है aman vohra. सो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे Learning Disabilities. तो देखिए, लर्निंग डिसेबिलिटी का मतलब क्या है कि पढ़ने में बहुत सारी डिसेबिलिटी होना जो कि लर्नर के द्वारा होती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ बात यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि ये इंग्लिश और हिंदी मीडियम में हमारा कोर्स बिल्कुल फ्री में है। यानी कि अगर आपको बिल्कुल फ्री करना है तो वीडियो आपको फ्री मिलेगा, बस आपको वीडियो देख के साथ साथ लिखते जाना है, आपकी फ्री में तैयारी हो जाएगी। आपको ना तो कोई बुक्स पढ़नी है, ना ही कहीं कोचिंग ज्वाइन करनी है। तो आपका जो भी सिलेबस है हम वीडियो के ज़रिए पूरा कवर करेंगे। यूट्यूब पे कोई भी चैनल ऐसा नहीं है जो आपको बिल्कुल फ्री में कराए, लेकिन Study Bharat यूट्यूब चैनल ऐसा चैनल है जहाँ पे आपको फ्री में करवाया जाता है PAPER-1 ENG और हिंदी मीडियम में। तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए कि ताकि आपको डेली का डेली वीडियो का अपडेट्स मिलता रहे। सो, जिन बच्चों ने हमारा पेड WhatsApp GROUP ज्वाइन किया हुआ है उनको लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम उनको नोट्स प्रोवाइड करवा देंगे। तो जो बच्चे बिल्कुल फ्री करना चाहते हैं तो वीडियो के देखिए साथ साथ लिखते जाइए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं लर्निंग डिसेबिलिटी। देखिए, Learning Disabilities और learning disorder are umbrella terms for a wide variety of learning problems. अब देखिए, अम्ब्रेला टर्म होती क्या है, यानी कि आपके पास, यानी कि जो स्टूडेंट है उसको अब बहुत सारी लर्निंग प्रॉब्लम्स है, ठीक है। तो उन सभी लर्निंग प्रॉब्लम्स को हम एक नाम देते हैं जिसका नाम है Learning Disabilities या लर्निंग डिसऑर्डर। यानी कि अगर आपको पढ़ने में कोई दिक्कत है या किसी को पढ़ने में कोई दिक्कत है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। अभी हम सभी को डिफाइन आगे जाके करेंगे, लेकिन हमने सभी का एक नाम दे दिया है जिसको अम्ब्रेला टर्म बोलते हैं, जिसको कहते हैं लर्निंग डिसऑर्डर या learning disability. A learning disability is not a problem with intelligence और motivation, and kids with learning disability are not lazy और डम। देखिए, अगर किसी में लर्निंग डिसेबिलिटी है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस, उसकी इंटेलिजेंस में कोई प्रॉब्लम है, उसकी मोटिवेशन में कोई प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है। इसमें क्या है कि जो इसमें बच्चे जो है वो कभी भी लेज़ी नहीं होते, कभी भी डम्ब नहीं होते, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। बस उनको दिक्कत आती है कहीं पे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है वो बिल्कुल ही ख़राब हो जाएंगे, उनका माइंड बिल्कुल स्ट्रक हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। उनका इंटेलिजेंस भी वैसा ही होता है जैसा नॉर्मल इंसान का होता है, मोटिवेशन भी वैसा ही होता है, सब कुछ वैसा होता है, लेकिन वो थोड़ा सा उसमें क्या होता है कि थोड़ी सी प्रॉब्लम आ जाती है। ना वो लेज़ी होते, ना वो डम होते हैं। सो देखिए, in fact most are just as smart as everyone else. देखिए, वो भी स्मार्ट होते हैं, जैसे आम इंसान होते हैं वैसे ही वो होते हैं। Their brain are simply wired differently and their difference affect how they receive and process information. बस देर देखिए यहाँ पे फ़र्क इतना है कि डिफरेंस होता है। जैसे देखिए, आपके जो एक, जो एक सही इंसान है या जिसको एक डिसेबिलिटी डिसऑर्डर है, उसमें डिफरेंस क्या है। देखिए, माइंड दोनों का सेम है, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन रिसीव करना है, उसे प्रोसेस करना है, वो थोड़ा सा उसमें देरी लगा देते हैं जिनको डिसेबिलिटी होती है। तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर आती है।
सो देखिए, simply put children and adults with learning disability see, hear and understand thing differently. देखिए जो चिल्ड्रन है या अडल्ट्स हैं जिनमें लर्निंग डिसेबिलिटी है, उनका देखने का नज़रिया, सुनने का नज़रिया, ये सारी चीज़ें जो या अंडरस्टैंडिंग जो है, ये सारी चीज़ें डिफरेंट होती हैं। एक जैसे नॉर्मल इंसान है या जिसको डिसेबिलिटी है उसमें डिफरेंस क्या है, नॉर्मल इंसान जो है वो रिएक्ट जो है वो जैसे आम इंसान करते वैसे करता है, जिनको डिसऑर्डर होता है वो वैसे नहीं कर पाते। This can lead to trouble with learning new information and skill and putting them to use. अब देखिए इसमें प्रॉब्लम कहाँ आती है कि जैसे हमें नई इन्फॉर्मेशन मिलती है, नए स्किल्स सीखने को मिलते हैं, तो हमें उनका यूज़ नहीं कर पाते। हमें जो डिसेबिलिटी है, जैसे किसी को डिसेबिलिटी है तो वो नई इन्फॉर्मेशन को जल्दी से समझ नहीं पाते, स्किल को समझ नहीं पाते, उनको यूज़ नहीं कर पाते जैसे आम बच्चे कर लेते हैं, आम जो स्टूडेंट करते हैं। The most common type of learning disability involve problem. अब देखिए कौन कौन सी प्रॉब्लम आती है लर्निंग डिसेबिलिटी में। रीडिंग रीडिंग राइटिंग, ठीक है, लिखने में पढ़ने में प्रॉब्लम है। Math, reasoning, listening and speaking, इन सभी में प्रॉब्लम आती है। इन लर्निंग डिसेबिलिटी, देखिए यहाँ पे अगर आपको मैथ्स नहीं आता, आपको ये नहीं आता आपको डिसेबिलिटी है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको मैथ्स नहीं आता, रीजनिंग नहीं आता, ऐसा नहीं आपको डिसेबिलिटी है, ऐसा कुछ नहीं है। होता क्या है कि जैसे आप कैलकुलेशन करते हैं तो आप आसानी से कर लेते हैं, लेकिन डिसेबिलिटी वाला बच्चा कैलकुलेशन भी नहीं कर पाता, सिंपल भी, तो वो होती है disability. A learning disability can't be cured और fix, it is a life long issue. देखिए ये कोई फिक्स नहीं है, तो ये लाइफ लॉन्ग इशू भी बन सकता है अगर इसे सही ना किया जाए तो। With the right support and intervention, however however children with learning disability can succeed in school and go on the successful, often distinguished career later in life. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर उनको सपोर्ट किया जाए तो होगा क्या कि उनकी सारी डिसेबिलिटी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। अगर उनको स्कूल में अच्छे से समझाया जाए तो उनकी सारी डिसेबिलिटी ख़त्म हो जाएगी, तो वो भी एक सक्सेसफुल पर्सन बन पाएंगे अपने जीवन में, अपनी लाइफ में। Parents can help children with learning disability achieve such success by encouraging their strength, knowing their weakness, understanding the educational system, working with professional and learning about strategy for dealing with specific difficulties. अब देखिए पेरेंट्स को भी हेल्प करनी चाहिए बच्चों की। जैसे मान लीजिए उनके जो बच्चे हैं उनके अगर उनको कोई प्रॉब्लम है, उनको समझना चाहिए कि बच्चों की कहाँ पे वीकनेस है, कहाँ पे वो कमियाँ हैं, तो एजुकेशनल सिस्टम कैसा है, क्या वो टफ है, आसान है, तो सारी ही चीज़ों में पेरेंट्स को बच्चों की हेल्प करनी चाहिए, उनको इनकरेज करना चाहिए कि ताकि वो अपनी डिसेबिलिटी को हटा सके। सो, ये सारी चीज़ें हैं। देखिए स्कूल में टीचर और घर में पेरेंट्स, इनकी ड्यूटी बनती है कि वो बच्चों को समझाए, उनकी केयर करें, उनको इतना अच्छे से वो इनकरेज करें, उनकी प्रॉब्लम को समझे, तो बच्चा कभी भी जो है वो डिसेबिलिटी का शिकार नहीं होगा। अगर शिकार है तो वो उसमें सक्सेस पा लेगा।
सो देखिए टाइप ऑफ लर्निंग डिसेबिलिटी, आप अगर, अगर आप देखेंगे बहुत सारी डिफ़िकल्टीज होती हैं, लेकिन यहाँ पे आपको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट बताता हूँ जिससे हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो ये सारे डिसेबिलिटी है, जैसे dyslexia, dyspraxia, dysgraphia, dyscalculia, APD और अफेसिया। आपने मूवी देखी होगी तारे ज़मीन पर, वहाँ पे जो बच्चा था उनको डिसलेक्सिया की प्रॉब्लम थी, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें किस में आएंगी, ये सारी चीज़ें लर्निंग डिसेबिलिटी में आती हैं। तो, तो देखिए एक एक करके जानते हैं इनके बारे में क्या क्या है, इसको अच्छे से डिफाइन करते हैं कि ताकि आपको इससे अच्छे से समझ में आ जाए। तो बहुत ध्यान से देखिए, इससे एग्जाम से क्वेश्चन डेफिनेट आता ही है। सो देखिए पहला है डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया का मतलब है, डिस का मतलब होता है डिफ़िकल्टी और लेक्सिया का मतलब होता है रीडिंग, यानी कि, अ, रीडिंग में difficulty. So a language based disability in which a person has trouble understanding written words. It may also be referred to as reading disability or order, reading disorder. अब देखिए इसमें क्या है कि लैंग्वेज बेस्ड डिसेबिलिटी है, बच्चों को जो लैंग्वेज भाषा लिखी समझ नहीं आती, लैंग्वेज लिखी समझ नहीं आती, उनको, अ, शब्दों को पकड़ने में, अंडरस्टैंड करने में दिक्कत आती है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था तारे ज़मीन पर मूवी का, अगर आप वो देखेंगे उसमें जो बच्चा था उसको, अ, डिसलेक्सिया की प्रॉब्लम थी, उसके सामने सारे वर्ड घूमते थे, उसको वर्ड समझ नहीं आते थे वो लिखा क्या है। तो ऐसा ही होता है कि डिसलेक्सिया जिसको होता है उसको वर्ड्स को समझने में बहुत प्रॉब्लम आती है, लैंग्वेज को समझने में प्रॉब्लम आती है, जो वर्ड लिखे होते हैं उनको समझने में प्रॉब्लम आती है, जिससे क्या होता है कि वो उसे अच्छे से पढ़ नहीं पाते। Basic reading problems occurs when there is difficulty understand the relationship between sound, letter and words. तो देखिए बेसिक रीडिंग प्रॉब्लम होती क्या है, जैसे हमें साउंड नहीं पता चलता, ठीक है, जैसे साउंड का होता है ना, जैसे हम कहते हैं, जैसे मैं आपको कहता हूँ यूरोप, कई कहते हैं कि ई से होता है ना स्टार्ट यूरोप, कई वाई से कर देते हैं। साउंड होती है ये, आपको आवाज़ पता होनी चाहिए। जैसे डब्ल्यू है, अगर आपको पता है कि डब्ल्यू ऐसा है, है ना, तो जैसे आपके मन में आएगा ए बी सी, तो आपको एक्सप्रेस आपके मन में पिक्चर बन जाएगी बी की। लेकिन उसमें क्या है कि वो बच्चे जो है वो उसको पकड़ नहीं पाते, साउंड को वो पकड़ नहीं पाते, जो लेटर्स है उसको पकड़ नहीं पाते, वर्ड्स को वो पकड़ नहीं पाते। इसलिए reading comprehension problem occur when there is inability to grasp the meaning of words, phrase and paragraphs. अब देखिए जैसे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, उसमें कुछ वर्ड दिए होते हैं, उनका शब्द का मीनिंग, वर्ड का मीनिंग नहीं पता चलता, फ्रेज नहीं पता चल, फ्रेजेस नहीं पता चलते और पैराग्राफ्स जो है वो भी पता नहीं चलते कि लिखा क्या हुआ है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, रीडिंग के तौर पे रिलेटेड है।
Dyslexia is a reading disorder. अब आप देखिए कि जो डिसलेक्सिया है वो रीडिंग डिसऑर्डर है। लेक्सिया मैंने होता है रीडिंग, अगर आपको ये पता होगा, अगर आप इसे करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। Learning disability that affects reading the related language based processing skill. अब देखिए लर्निंग डिसेबिलिटी किस पे अफेक्ट करती है, रीडिंग में और लैंग्वेज बेस्ड, मतलब कि इसमें बच्चा ना तो पढ़ पाएगा ना ही लैंग्वेज को समझ पाएगा। Dyslexia sometime referred to as language based learning disability. देखिए डिसलेक्सिया को कई बार क्या होता है कि लैंग्वेज बेस्ड Learning Disability कहा जाता है कि भाषा का समझ ना आना, लेकिन ऐसा नहीं है, भाषा कोई भी हो लेकिन उसे समझ में नहीं आना, रीडिंग नहीं हो पाना, वो होता है डिसलेक्सिया। अब एक बार डिसलेक्सिया के सिम्टम्स देखते हैं। देखिए पहला है लेटर एंड वर्ड रिकग्निशन। अब देखिए रिकग्निशन का मतलब होता है पहचान, तो शब्दों की और लेटर की पहचान नहीं हो पाती। यहाँ पे क्या आता है, प्रॉब्लम आती है शब्दों को पकड़ने में, शब्दों की पहचान करने में। जैसे यहाँ पे लेटर लिखा है L E T L E double T E R, तो बच्चे इसे पढ़ नहीं पाएंगे, उसको समझ नहीं पाएंगे ये लिखा क्या है। अंडरस्टैंडिंग वर्ड्स एंड आइडिया। अब देखिए जो वर्ड्स है और जो आइडियाज़ है उसे समझ नहीं पाएंगे। अगर आपको पता है कि वर्ड का मतलब होता है शब्द, तो उसको इनको ये नहीं पता चल पाएगा कि वर्ड का मतलब शब्द होता है, ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ना तो वो शब्दों को समझ पाएंगे, पहचान कर पाएंगे, ना उसे वो समझ पाएंगे। रीडिंग स्पीड एंड फ्लुएंसी। अब देखिए रीडिंग स्पीड नहीं होती, फ्लुएंसी। अब आप देखेंगे जैसे कोई भी चीज़ पढ़ते हैं आपकी फ्लुएंसी बनती है ना, जैसे मैं पढ़ रहा हूँ यहाँ पे letter and word recognition, understanding word and ideas, तो बच्चे ऐसे पढ़ नहीं पाते। वो क्या करते हैं कि उसे बहुत कम स्पीड में पढ़ते हैं, मुंह में ही बोलते रहते हैं उसको, वो वो समझ नहीं पाते, खुद नहीं समझते ना ही टीचर समझ पाते। जनरल वोकेबलरी स्किल। अब देखिए जो वोकैब के शब्द हैं, जो जनरल वोकैब है वो भी उनको नहीं आते। जैसे नाउन हो गया, वो हो गया, है ना, वर्ब हो गया, ये सारी चीज़ें उनका नहीं पता चल पाती, उनको पता नहीं होता कि कौन सा शब्द कहाँ पे फिट करना है, कहाँ पे लगाना है। सो नेक्स्ट है डिस्प्रैक्सिया। डिस्प्रैक्सिया देखिए डिस का मतलब हमेशा ही आएगा डिफ़िकल्टी, तो प्रैक्सिया का मतलब है टू डू, यानी कि कुछ करने में डिफ़िकल्टी। देखिए डिस्प्रैक्सिया क्या है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है that impacts an individual's ability to plan and process motor task. Individual with dyspraxia often have language problem and sometime a degree of difficulty with thought and perception. देखिए डिस्प्रैक्सिया है क्या, यहाँ पे न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, नर्व्स में प्रॉब्लम है यहाँ पे। तो यहाँ पे है क्या, वो प्लान नहीं कर पाते, वो चीज़ों को प्रोसेस नहीं कर पाते, जो उनको टास्क दिया होता है, कुछ काम दिया होता है, ना तो उसको प्रोसेस करते हैं ना ही प्लान कर पाते कि करना कैसे है। जैसे मान लीजिए आपको होमवर्क दे दिया, तो बच्चे जो है नॉर्मल तो कर लेंगे, लेकिन उनको पता नहीं चल पाएगा कि कैसे करना है, क्या प्लान करना है, क्या चीज़ें ऐड करनी है, कैसे करना है, तो उनको ये पता नहीं चल पाता। क्योंकि देखिए सबसे बड़ी क्या है, यहाँ पे लैंग्वेज प्रॉब्लम आती है। अगर आपको देखिए कुछ बच्चों को कह दे सिंपल वर्ड में कि आप इंग्लिश में ये चीज़ लिख दीजिए, इंग्लिश में ये ऐसे लिख दीजिए, हिंदी में ये चीज़ लिख दीजिए, तो वो उनको कर नहीं पाएंगे, क्योंकि देखिए उनको ये पता नहीं चल पाएगा कि कैसे शब्द लिखने हैं, वर्ड की पहचान नहीं होगी, तो उसे कर नहीं पाएंगे, इसलिए तो उसको वो सोच भी नहीं पाएंगे। तो a disorder that is characterized by difficult in muscle control. अब देखिए जो मसल कंट्रोल होते हैं तो वो ये एक उनका डिसऑर्डर होता है मसल कंट्रोल का। हमें पता है ना कि हमें आ, कौन सी चीज़ के ऊपर कैसे रिएक्ट करना है, कौन सी चीज़ को समझना है, तो उनको ये पता नहीं चल पाती बात। Which cause which cause problems with movement and coordination, language and speak speech and can affect learning. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि मूवमेंट कहाँ पे करनी है, कोऑर्डिनेशन कहाँ पे करना है, लैंग्वेज क्या है, स्पीच क्या है, ये उसके ऊपर इफेक्ट करता है। जैसे आप फ्लुएंट बोलेंगे, आप फ्लो फ्लो में बोलेंगे, है ना, तो वो वैसे बोल नहीं पाते, वैसे समझ नहीं पाते, वो अटक अटक के बीच में बोलते हैं। सिम्टम्स ऑफ डिस्प्रैक्सिया, आप देखिए सिम्टम्स क्या है यहाँ पे, पुअर बैलेंस है, ठीक है, उनको पता नहीं चल पाता कि कैसे करना है, कैसे खड़े होना है या कैसे कोई चीज़ करनी है, है ना, वो कर नहीं पाते। पुअर पोस्चर, उनका खड़े होने का ढंग भी अलग होता है नॉर्मल जैसे स्टूडेंट से। फैटिग, वो हमेशा ही थके रहते हैं, वो हमेशा ही थकान रहती है उनके अंदर। डिफरेंसेस इन स्पीच, अब देखिए एक नॉर्मल स्टूडेंट जो है वो अलग से बोलेगा, स्पीच देगा, लेकिन डिस्प्रैक्सिया वाले स्टूडेंट जो है वो स्पीच अच्छे से नहीं दे पाते, वो डर डर के स्पीच देते हैं। परसेप्शन प्रॉब्लम, अब देखिए वो प्रॉब्लम्स जो है उनको वो जो प्रॉब्लम्स वो आती है परसेप्शन में, यानी कि वो जो चीज़ करना चाहते हैं वो कर नहीं पाते वो। पुअर हैंड आई कोऑर्डिनेशन, अब देखिए जो उनका हैंड और आई कोऑर्डिनेशन है वो पुअर होता है, यानी कि वो आंख से आंख नहीं मिला पाते, जो हाथ है उनका जो जो हाथों का जो कोऑर्डिनेशन है वो भी आपस में मिल नहीं पाता। जैसे आप कोई चीज़ पढ़ते हैं तो आपके हाथों की मूवमेंट, आंखों की मूवमेंट जो जाती है ना एक डायरेक्शन में, जैसे नॉर्मल इंसान की जाती है, वैसे नहीं जा पाती वो, इसलिए। सो नेक्स्ट है डिसग्राफिया। डिसग्राफिया क्या है, देखिए डिस का मतलब होगा डिफिकल्टी हमेशा ही, ग्राफिया का मतलब होता है राइटिंग। अब देखिए पढ़ने में दिक्कत, ठीक है, सॉरी लिखने में दिक्कत, यहाँ पे लिखने में दिक्कत आती है कि बच्चे लिख नहीं पाते। जैसे आप नॉर्मल पेन पकड़ के लिखते हैं, पेंसिल पकड़ के लिखते हैं, वैसे बच्चे पेंसिल भी पकड़ नहीं पाते। A writing disability in which a person finds it too hard to form letters or write Within a defined space. Basic writing disorder refers to physical difficulty form words and letter. अब देखिए यहाँ पे क्या है, बच्चे पेंसिल भी सही से पकड़ नहीं पाते, पेन भी पकड़ नहीं पाते सही से, तो वो बेसिक राइटिंग भी लिख नहीं पाते। तो वो ना तो वर्ड्स को लिख पाएंगे ना लेटर्स को लिख पाएंगे कि क्या क्या लिखा हुआ है, तो वो लिख नहीं पाते। जैसे आप नॉर्मल पेन पेंसिल पकड़ते हैं ना, वो वैसे नहीं पकड़ते, वो दूसरी तरह जैसे इस पिक्चर में दिखाया हुआ पेंसिल ऐसे पकड़ी हुई है तो वैसे पेंसिल पकड़ते हैं। अगर आप देखिए ऐसे पेंसिल पकड़ेंगे, पेन पकड़ेंगे तो आप कैसे लिखेंगे। Student with dysgraphia find it too hard to write. देखिए यहाँ पे क्या है कि लिखने में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिनको डिसग्राफिया होता है। आप बस इनका ये याद रखना कि जो डिसलेक्सिया है, ग्राफिया है, है ना, डिस्प्रैक्सिया है, वो है क्या, क्योंकि देखिए अगर आपको ये पता चलेगा तभी आप उसे कर पाएंगे। It is very hard for them और anybody else to understand what has been written. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो उन्होंने लिखा है वो कोई भी पढ़ नहीं पाएगा। जैसे उन्होंने डिसग्राफिया वाले बच्चे ने कुछ भी लिखा तो आप उसे पढ़ नहीं पाएंगे उसने लिखा क्या है। ट्रबल इन होल्डिंग पेंसिल, वही है कि पेंसिल पकड़ने में दिक्कत है। स्पेलिंग मिस्टेक तो होती है। Trouble reading in his own writing, देखिए जो बच्चे लिखते हैं उनको खुद की राइटिंग भी समझ नहीं आती क्या लिखा है उन्होंने, तो इसलिए वो स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं, लिखने में प्रॉब्लम उनको आती है, वो खुद की राइटिंग भी पढ़ नहीं पाते। तो देखिए सिम्टम्स क्या है डिसग्राफिया के। देखिए neatness and consistency of writing, देखिए राइटिंग में नीटनेस आती नहीं है, यानी कि वो क्लीन लिख नहीं पाते। Accurately copying letter and words, अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो कॉपिंग लेटर एंड वर्ड्स है वो एक्यूरेट नहीं हो पाते, है ना, शब्दों की पहचान ही अलग हो जाती है वहाँ पे, तो वो वर्ड्स को टेढ़ा मेढ़ा लिख देते हैं। स्पेलिंग कंसिस्टेंसी, देखिए स्पेलिंग भी वो अच्छे से लिख नहीं पाते, उनको वर्ड्स के स्पेलिंग नहीं आते। जैसे यहाँ पे डिसग्राफिया लिखा है, कुछ भी शब्द लिखा है, वो अपना नाम तक भी लिख नहीं पाते, तो शब्दों को, सिंपल शब्दों को भी वो स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं। राइटिंग ऑर्गेनाइजेशन एंड कोहेरेंस, अब देखिए जो शब्द जो है, जो राइटिंग ऑर्गेनाइज, जैसे किस ऑर्गेनाइज वे में कैसे लिखना है, ठीक है, जैसे पहले क्या आएगा बाद में क्या आएगा, ऐसे लिखना होता है ना, जैसे नॉर्मल लिखते हैं, वो ऐसे भी लिख नहीं पाते। सो नेक्स्ट है डिसकैलकुलिया। अब देखिए कैलकुलिया का मतलब होता है काउंट, यानी कि डिफ़िकल्टी है कहाँ पे, काउंट करने में। A mathematical disability in which in which a person has a difficult time solving arithmetic problems and grasping math concept. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि um, जो मैथ का कॉन्सेप्ट है वो पढ़ समझने में दिक्कत आती है, काउंटिंग करने में दिक्कत आती है, तो मैथ्स के जो क्वेश्चन है वो सॉल्व करने में दिक्कत आती है। अगर आपको देखिए मैथ्स के सॉल्व करने में दिक्कत आती है क्वेश्चन, आपको ऐसा नहीं है कि डिसकैलकुलिया है, तो देखिए जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं वो तो काउंट कर ही लेते हैं, सिंपल आपको पता है टू प्लस टू फोर होते हैं, टू इंटू टू वो भी फोर होते हैं, थ्री प्लस थ्री सिक्स होते हैं, थ्री इंटू थ्री नाइन होते हैं, है ना। तो ये नॉर्मल स्टूडेंट है, ये इनको भी कर नहीं पाते, तो उनको होता है डिसकैलकुलिया।
A child ability to do, यहाँ पे लिखा है a mathematically disability in which person has a difficult time solving arithmetic problems and grasping math concept. A child ability to do math with be affected differently by a language learning disability, a visual disorder और a difficulty with sequence memory और ऑर्गेनाइजेशन। अब देखिए इसमें क्या है कि मैथ्स की जो चीज़ें हैं वो समझ नहीं आती, उनको पता नहीं चल पाता कि लैंग्वेज, देखिए लर्निंग डिसेबिलिटी यहाँ पे आ जाती है, उनको दिखने में भी विजुअल डिसऑर्डर, उनको दिखने में भी प्रॉब्लम है, शब्दों की पहचान नहीं हो पाती। यहाँ पे जैसे वर्ड्स जैसे यहाँ पे लिखे होते हैं ना, जैसे यहाँ पे मैथ्स के जो लेटर लिखे होते हैं यहाँ पे, है ना, तो जैसे फोर प्लस वन हो गया, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्स माइनस थ्री हो गया, तो वो उनको भी समझ नहीं पाते कि करना क्या है, ये लिखा क्या है, वो चीज़। तो देखिए student with math learning disorder might also have trouble with counting principle. अब देखिए काउंटिंग प्रिंसिपल क्या है कि उनको काउंट करने में दिक्कत है, जैसे such as counting by two और काउंटिंग बाय फाइव, तो उनको ये पता नहीं चल पाता। The student find it too hard to do arithmetic calculation. देखिए यहाँ पे मैथ्स का कुछ भी नहीं आता उनको, कैलकुलेशन करने में सबसे बड़ी दिक्कत है। They find it too hard to understand concept like place value and do operation like addition, subtraction, multiplication and division. उनको पता नहीं चल पाता। जैसे मान लीजिए आपको मैं यहाँ पे देता हूँ थ्री प्लस थ्री, आप कहेंगे थ्री प्लस थ्री सिक्स, लेकिन जिसको डिसकैलकुलिया है वो समझ नहीं पाएगा कि थ्री प्लस थ्री है क्या, इसको प्लस करना है, इसको माइनस करना है, डिवाइड करना है, क्या करना है इसको, ये पता नहीं चल पाता। सो देखिए हैविंग डिफिकल्टी टेलिंग टाइम, वो टाइम में नहीं देख पाते, उनको टाइम पता नहीं चलता। A student with a math based learning disorder may struggle with memorization and organization of number, operation sign and number. जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है फाइव प्लस फाइव टेन और five plus five into five twenty five, जैसे ये यहाँ पे लिखा है तो उनको ये भी नहीं पता चल पाता कि क्या ऑपरेशन साइन होता है ना। जैसे यहाँ पे लिखा है कि आपको फाइव प्लस फाइव प्लस का निशान आपको पता है कि प्लस करना है, मल्टीप्लाई तो आपको पता है मल्टीप्लाई करना है, है ना। तो उनको ये भी नहीं पता चल पाता, वो ये कर ही नहीं पाते, तो उनको होता है डिसकैलकुलिया। सो देखिए डिसकैलकुलिया के सिम्टम्स क्या है, यहाँ पे आपको मैं सभी के सिम्टम्स बता रहा हूँ। तो डिफ़िकल्टी काउंटिंग बैकवर्ड्स, तो उनको पता नहीं चल पाता कि काउंटिंग कैसे करनी है, रिमेंबर कैसे करना है बेसिक फैक्ट को। Slow to perform calculation, calculation जो है वो स्लो कर पाते हैं, कर ही नहीं पाते कई बार तो। वीक मेंटल अर्थमेटिक स्किल, देखिए उनमें अर्थमेटिक स्किल है वो बहुत ज़्यादा वीक है, सिंपल प्लस माइनस नहीं कर पाते। A poor sense of number and estimation, उनको एस्टिमेशन नहीं पता चल पाता, नंबर की सेंस नहीं पता चल पाती, उनको ये नहीं पता ये थ्री लिखा हुआ है, ये फोर लिखा हुआ है, ये पता नहीं चल पाता उनको। Difficulty in understanding place value, देखिए उनको प्लेस वैल्यू नहीं पता चल पाती, प्लस करना है, माइनस करना है, डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करना है, ये नहीं चल पाता। सो नेक्स्ट है ए पी डी यानी कि ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर। अब देखिए ये है क्या, देखिए ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर यानी कि APD is a hearing problem that affect about five percent of school age children. देखिए जो स्कूल में जो बच्चे जाते हैं, जो उनमें से पाँच परसेंट जो बच्चे हैं, फाइव परसेंट जो बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, उनको सुनने में प्रॉब्लम है, हेयरिंग प्रॉब्लम है उनको। Kids with this condition also known as central auditory processing disorder. अब देखिए कई बार इसे सी ए पी डी भी कह देते हैं, अगर सी ए पी डी आ जाए, ए पी डी आ जाए, एक ही बात है। Can't process what they hear in the same way other kids do. अब देखिए जैसे नॉर्मल सुनने के लिए होते हैं ना, जैसे किसी बच्चों को आप नॉर्मल कुछ कहें, जैसे आप उनका नाम ले लें तो उनको नाम अपना पता चल जाएगा नॉर्मल बच्चे को, लेकिन जिसको ये प्रॉब्लम है उनको सुनने के बाद पता नहीं चल पाएगा कि करना क्या है। यानी कि जो बच्चे नॉर्मल सुनते हैं, करते हैं, तो ये जो एपीडी वाले बच्चे हैं वो नहीं कर पाते, उनको सुनने में प्रॉब्लम होती है। Can't process what they hear in the same way kids other do. This is because their hear and brain don't fully coordinate. अब देखिए जैसे हम कोई चीज़ सुनते हैं तो हमारा ब्रेन जो है वो कोऑर्डिनेट करता है, हमें ब्रेन से सिग्नल मिलता है कि हमें क्या कहा गया है। लेकिन जो एपीडी वाला बच्चा है, स्टूडेंट है, उनका जो ब्रेन और ईयर्स का जो कोऑर्डिनेशन है वो अच्छा नहीं हो पाता, तो उनको भी पता नहीं चल पाता। इसलिए it is adversely affects how sound that travels unimpeded through the ear is processed and interpreted by the brain. उनको ये नहीं पता चल पाता कि जो उनके कानों ने सुना है और उनके दिमाग को क्या सिग्नल मिला है और उन्हें क्या करना है, ये पता नहीं चल पाता। Common symptoms of auditory processing disorder in the five ten years old range include. अब देखें यहाँ पे पाँच से दस साल के जो बच्चे हैं, फाइव से टेन ईयर के, उनमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। Remembering and following spoken direction. देखिए वो जो उनको कहा जाता है, जो वो सुनते हैं, उनको वो याद नहीं रख पाते, उनको वो फॉलो नहीं कर पाते। Difficulty with reading, sounding out and and और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। देखिए रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में दिक्कत है, रीडिंग साउंड में दिक्कत है, यानी कि जो वो सुनते हैं उनको पता नहीं चल पाता वे क्यों, वो क्या सुन रहे हैं। जैसे आपको मैं कहता हूँ कि एपीडी, ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर, है ना, आपको मैं ये सारी चीज़ें कहता हूँ, आप ये सुनते हैं, आपको दिमाग में पता चलता है। आपको मैं कहता हूँ लर्निंग डिसेबिलिटी आज हम करेंगे, आपको पता चलेगा हाँ लर्निंग डिसेबिलिटी का मतलब क्या है कि आज हम पढ़ने में जो डिफ़िकल्टी आती है उसको पढ़ेंगे। लेकिन ये जो नॉर्मल बच्चे हैं उसे समझ नहीं पाते। आप नॉर्मल कोई भी चीज़ कह दें उनको वो पता नहीं चलेगी, आप उनको कोई भी चीज़ कहेंगे उनको वो चीज़ समझेंगे नहीं, सिंपल सिंपल चीज़ें भी नहीं वो कर पाएंगे क्योंकि वो उसे याद नहीं रख पाते, समझ नहीं पाते। Inattentiveness while in class, doing homework और रीडिंग। जब भी वो देखिए क्लास में बैठते हैं या होमवर्क करते हैं या रीडिंग करते हैं तो वो अटेंशन नहीं हो पाते, है ना, वो एक्टिव नहीं हो पाते।
सो देखिए इसके सिम्टम्स क्या है एपीडी के, ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर के। Difficulty understanding speech specially in the presence of background noise. अब देखिए जो, जो उनको प्रॉब्लम आती है स्पीच में, सुनने में प्रॉब्लम आती है कि वो कहा उनको क्या जा रहा है, उनका जो बैकग्राउंड नॉइस है वो क्या है। जैसे आपके पीछे कोई देखिए बैकग्राउंड म्यूजिक बज रहा है या कोई आपको कुछ कह रहा है तो आपको वो समझ नहीं आएगा। Difficulty following multi step direction that are present verbally without visual cues. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि मल्टी स्टेप डायरेक्शन है, जैसे वर्बली जो आप उनको कहते हैं, वर्बली होता है जो मुंह से कहना है ना, जो माउथ से जो कहा जाता है, है ना, बिना देखे वो चीज़ समझ, जैसे मान लीजिए कि उनको कुछ कहा जाए वो समझ नहीं आएगा, है ना। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि विजुअल है आपको वो दिखाई दे रहा है, दिख-, दिखाई देने से पहले जो उनको सुनाई देता है वो उनको समझ नहीं आता। Easily distract by loud और स्पॉन्टेनियस साउंड। अब देखिए जो लाउड साउंड है या जो एकदम अचानक से उनको साउंड सुनाई देती है वो उससे वो डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, वो एकदम से हैरान हो जाते हैं, डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, उनको समझ नहीं आता कि करना क्या है। Difficulty attending to long lecture और other long periods of listening. अब देखिए अगर लॉन्ग लेक्चर है, अगर लॉन्ग पीरियड्स है सुनने का, तो उसे वो अटेंड नहीं कर पाते। Difficulty remembering and और इफेक्टिवली समराइज इंफॉर्मेशन प्रेजेंट verbally. अब देखिए जो उनको बोल के कही चीज़ जाती है, जो उनको बोल के जो चीज़ समझाई जाती है, इन्फॉर्मेशन दी जाती है, वो सभी याद रखने में उनको मुश्किल होती है। Difficulty reading, spelling and और writing when compared to their peers perform consistently below grade level. अब देखिए जो उनके पीर्स है, जो उनके साथी स्टूडेंट्स हैं, है ना, तो उनके अलावा जो जिनको ये प्रॉब्लम है उनमें क्या है, उनको रीडिंग में, स्पेलिंग में, राइटिंग में सब जगह पे प्रॉब्लम आती है, जबकि जो उनको बाकी जो उसी लेवल के बच्चे हैं उनको प्रॉब्लम नहीं आती। ट्रबल फॉलोइंग एब्स्ट्रैक्ट थॉट और आइडिया। आप देखिए जो उनका थॉट है, जो आइडिया है, उनको वो भी समझने में दिक्कत आती है। सो देखिए लास्ट है एफेसिया, यानी कि स्पीच, ये बोलने में दिक्कत है, आपको यहाँ पे ये दिख रहा है। यहाँ पे देखिए person with aphasia can have trouble speaking, reading, writing and understanding language. अब देखिए इसमें क्या है कि स्पीकिंग में, बोलने में, रीडिंग में, यानी कि पढ़ने में, लिखने में, राइटिंग में और लैंग्वेज को समझने में सभी जगह पे दिक्कत है। यहाँ पे ना पढ़ पाएंगे, ना बोल पाएंगे, ना लिख पाएंगे, ना समझ पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या है, aphasia is a disorder where children find it hard to speak. देखिए इसमें बच्चे बोल नहीं पाएंगे, ये लैंग्वेज डिसऑर्डर है, ठीक है। Putting words in the other order, wrong order. देखिए जो वर्ड्स है वो बोलेंगे वो रॉन्ग ऑर्डर में बोलेंगे, है ना, वो शब्दों को सही से नहीं बता पाएंगे, वो गलत स्पेलिंग बताएंगे उसमें। Being unaware of mistakes in one spoken language. अब देखिए उनको जो एक लैंग्वेज में बोल रहे हैं तो उसके बारे में भी उनको प्रॉब्लम आती है, उनको वो समझ नहीं पाते, उसमें भी काफ़ी वो मिस्टेक कर देते हैं।
स्पीकिंग इन सिंगल वर्ड्स, अब देखिए जो सिंगल वर्ड्स है उसको भी बोल नहीं पाएंगे वो, अपना नाम भी ले नहीं पाएंगे वो। मेकिंग अ वर्ड्स, वर्ड्स बनाने में दिक्कत है उनको। Trouble putting words together to write sentence, अब देखिए शब्दों को इकट्ठा करके वर्ड्स बनाना भी बहुत मुश्किल है उनके लिए। Trouble using number of doing और डूइंग मैथ, देखिए नंबर्स को यूज़ करना, मैथ्स को करना, ये भी उनके लिए दिक्कत है। ट्रबल अंडरस्टैंडिंग कन्वर्सेशन, वो किसी से बात नहीं कर पाते, कन्वर्सेशन नहीं कर पाते। ट्रबल रीडिंग, रीडिंग में भी दिक्कत है, स्पेलिंग में भी दिक्कत है, trouble spelling. Putting words in the wrong order, ये तो हो ही चुका है कि उनको ये भी दिक्कत आती है वर्ड्स को पुट करने में भी। तो देखिए नेक्स्ट है last symptom of aphasia speech. अब देखिए इसके सिम्टम्स हम कर लेते हैं, सिम्टम्स क्या है इसके। देखिए स्पीक इन शॉर्ट और इनकम्प्लीट सेंटेंस, वो देखिए शॉर्ट में बोलते हैं, सेंटेंस को भी इनकम्प्लीट बोलते हैं। Speak in sentence that do not make sense, जो वो बोलते हैं उनका कोई सेंस नहीं बन पाता। Substitute one word for another और साउंड फॉर अनदर, अब देखिए वो बोलते कुछ हैं और उसका साउंड कुछ और ही होता है। जैसे कुछ वो वर्ड बोलते हैं उसका मतलब कुछ और है, साउंड कुछ और है। स्पीक अनरिकग्नाइजेबल वर्ड्स, वो देखिए ऐसे शब्द बोलते हैं जिसका कोई रिकग्नाइज नहीं होता या जिसकी कोई पहचान नहीं होती है ना, जिसका कोई मतलब नहीं होता। Not understand other people conversation, वो दूसरों की बातों को समझ नहीं पाते। Write sentence that do not make sense, अब देखिए वो ऐसे शब्द लिखते हैं जिनकी कोई सेंस नहीं होती। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें आती हैं एफेसिया में। सो फ्रेंड्स ये था आज का लेक्चर। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो अगर, अगर आप इसे अच्छे से करते हैं तो आपका एग्जाम में डेफिनेटली एक क्वेश्चन पक्का आएगा। देखिए ये जो नोट्स है बहुत मुश्किल से बनाए हैं, बहुत ईजिली बनाए हैं कि ताकि आप इसे अच्छे से समझें। ये ऐसे नोट्स आपको किसी बुक में नहीं मिलेंगे, तो आप कोशिश करिए कि इसे लिखते जाइए, आपकी फ्री में तैयारी हो जाएगी। अगर आप बिल्कुल फ्री करना चाहते हैं, जो हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर चुके हैं तो उनको लिखना नहीं है, उनको PDF मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स अगर आपको हमारा WhatsApp GROUP ज्वाइन करना है तो आप जल्दी से कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप कर सकते हैं इस नंबर के ऊपर। PAPER-1 PAPER-2 के लिए इसमें आपको daily video, PDF notes, practice set मिलेगा। ये पेड ग्रुप है, अगर फ्री करना है तो डेली फ्री वीडियो से लिखना पड़ेगा। अगर आप पेड ग्रुप ज्वाइन करेंगे आपको लिखना नहीं पड़ेगा। सो, जल्दी से सब्सक्राइब करिए Study Bharat यूट्यूब चैनल, जहाँ पे आपको फ्री वीडियोस मिलेगा, और साथ में बेल आइकन प्रेस करिए और 2.0 भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए, जहाँ पे आपको डेली MCQs मिलेगा। सो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।